आपने ये कहते हुए बोल चाल में कहीं नहीं तो सुना होगा कि जब किसी लड़के के एक सधीक प्रिमिकाया पत्या होती तो उसे कहा जाता है कि बड़ा कनहिया बना फूर है तो अखिर क्यों भगवान श्रीकृष्ण को किसी लवर बॉय के तरह किसी रूमियों के तरह आख जो भगवान श्रीकृष्ण की 16,108 रानिया थी तो आए जानते हैं इसके बारे में किसके पीछे के करण और वजह क्या था और क्या भगवान श्रीकृष्ण सच में रोमियों लवर बॉय जो दर्साया जाता है लोगों के द्वारा क्या भगवान श्रीकृष्ण ऐसे थे तो सबसे पहली बात पूराणों के अनुसार भगवान श्रीकृष्ण की 16,108 रानिया बताई गी हैं लेकिन असल बात यह हैं कि भगवान श्रीकृष्ण के असल में केवल आठी प्रमुक पत्निया थी जिन में थी मातारुपमडी, जामवंती, सत्यभामा, कालिंदी, मित् देवराज इंद्र आकर उनसे प्रातना करते हैं कि है श्रीकृष्ण आप जो है दैत्यराज भवामाशूर जिसे नरकाशूर के नाम से भी जना जाता है उसके अत्याचार से देवता गरंट राही रही कर रहे हैं कुरूर भवामाशूर ने वरूंड का छत्र अधिती के पिजाई हो गया है इंद्र ने कहा भामाशूर ने प्रिथ्वी के कई राजाओं और आम जनों की अति सुंदर कन्याओं का हराण कर उन्हें अपने यहां बंदिग्रह में डाल दिया है और यहां तक कहा जाता है कि नरकाशूर जो है 16100 कन्याओं को कैत करके उनकी बली देन है चाता था था कि उसरी अम्रत्व प्राप्त हो सके तब अंदिर के प्रात्ना को सुउकार कर श्री क्रेश्न अमने प्रिएप पतनी सत्यभामा को लेकर गरुड पर सवार होकर प्रयाक जोतिष्पूर पहुंचे और वहां पहुंच कर भगवान्- श्रिय कर श्रीकृष्ण उनके पुत्र भगदत को अभयदान दे कर उसे प्राग जोतिष्ट का राजा बनाया भौमाशूर के द्वारा हरण के लाई गई 16100 कन्याओं को श्रीकृष्ण ने मुक्त कर दिया यह सभी अप्रहित नारिया थी यह फिर भय के करण उपहार में दी गई थ वे सभी भौमाशूर के द्वारा पीडित थी दुखी थी अपमानित लांचित और कलंकित थी सामाजिक मान्यतों के चलते भौमाशूर द्वारा बंधक बन कर रखी गई इन आरियों को कोई भी अपनाने को तयार नहीं था तब अंत्य में श्रीकृष्ण ने सभी को अश् द्वारिका में रहती थी महल में नहीं वे सभी वहां भजन किर्तन इश्वर भक्ति आधी करें सुख पूर्वक रहती थी द्वार का एक भव्यनगर था जहां सभी समाज और वर्ग के लोग रहते थे तो इस प्रकार से जो कहा जाता है कि भगवान श्रीकृष्ण के 16108 र और यह बात बिल्कुल गलत है कि एसा खा जाता है कि भगवान श्रीकृष्ण ने 16100 कन्याओं से विवाह किया था ऐसा बिल्कुल नहीं था केवल वो कन्याएं भगवान श्रीकृष्ण को अपना पती मानती थी और वहां द्वारिका नगरियों भजन किर्थन करते हुए व भगवान श्रीकृष्ण के सबसे पहली पत्नी थी माता रुकमरी जिनको लज्मी माता का अवतार विगाजाता है याँ है कि कई दिल्क्री के docet में चशुप नार्फर करना चाला था इस इस प्रकार से भग्वान श्रिक्रिश्ण नहीं बलकि माता रुकमण ही भग्वान स्रीक्रिश्ण से फ्रेम करती है और इसके पस जब सम्यंतक मडी के चोरी का आरोब भग्वाण श्रीकृष्ण पर लगता है तब वो जामवन से युद्ध करके सम्यंतक मडी लेते हैं तब जामवन जो है भगवान श्री कृष्जन से आगरह करते हैं कि आप मेरे पुत्री जामवन श्री कृष्ण को न का कहना मानते हुँ उनका अगरा सुविकार करते हुए जाम वंति से विवाह करना पड़ता तो आप यहां भी देख सकते हैं कि प्रेम के द्वारे किसी से विवाह नी किया तो इसी प्रकार थे भगवान प्रकार अगर तो आप जवाब दे सकते हैं कि भगवान श्रीक्रिष्ण कोई लोमियों कोई लवर कोई आशिक नहीं योई वो परमा अवतार योगी योगिश्वर भगवान श्रीक्रिष्ण थे प्रकार योगिश्वर भगवान